तो इसमें जो केलवन है देख लिजेगा यहां पर बने हुए है स्किल्स हाँ जी यहां देख सकते हैं सबसे पहले आप देखें celsius celsius आपका 100 degree centigrade की measurement लेता है with difference of 10 0 10 20 30 40 ठीक है सबसे चोटा है celsius इसके बाद आप फरहन हाइट पर देखें तो फरहन हाइट की क्या है 32 42 यह भी 10 का difference है लेकिन starting from 32 स्टार्ट ही 32 से है और ending on 272 इतनी ही devians लेता है यह बड़ी devians है परन हाइट उसके बात Kelvin स्केल आता है कैल्वन स्केल का 273 से started है और इसी तरीके से 283 10 devians के साथ यानि फॉर्स मीजर डिफरेंस 10 कहीं है 10 devians के साथ 373 तक यह कैल्वन जाता है अब सिंपल सी बात है अगर आपने celsius से कैल्वन में जाना है तो आप क्या करेंगे इसकी जो भी devian है 30 है 40 बिलफर्स कोई भी अगर यहां पर devian है जैसे मैं कहते हैं यहां पर 50 है ठीक हम celsius के हमें celsius के 50 डिग्री celsius बता है हमने उसे जाना फॉर्ण हाइट में तो फॉर्ण हाइट में जाने के लिए आप 273 से प्लस करेंगे और फिर आपकी devian भर जाएगी और फॉर्ण हाइट में आप उसकी पायमन बता सकेंगे इसी तरीके से अगर आपने जाना है केल्वन में कभी आप 273 से प्लस करेंगे ठीक है क्योंकि 273 की devian स्टार्टिंग है ना तो आप 273 से प्लस करेंगे इसी तरीके से आप पास कुछ एक्वेशन आएं की इन मैयमेंट्स को इन थर्मामेटर्स की जो मैयमेंट्स हैं को लेने की एक्वेशन हैं जो आपने याद रखने हैं तो यह तीन क अगर किसी डेप्थ में वोटर वोटर को चेक करने के लिए उस थाप की एक्वेशन में योज़ोता है ठीक है और से इंटर्वल बिट्वेशन की सबसे पहले बात कर रहे हैं देंटर्वल बिट्वीन लॉर और अपर फिक्स पॉंट इस डिवाइज इंटो हैं तो हिंडर् इस डिवाइज इकल पार्ट में इस लॉर फिक्सवाइज इस 32 अपर इस तूट्वल तो आपके पास जब इस डिवियां से इस डिवियां आना होगा तो थर्टी तूल ओर वाले से आपने लोर वाले को अपने प्लस करना होगा इन सिस्टम इंटर्शनल इड इडिए उन उ चेंज इन वान डिकी सेंटिग्रेस इकोर टू वन के लिए फिक्स पॉइंट इस तू सैंटीफी कॉर्में ठीक है इसके बार हम बात करेंगे के लिए तार हमने तीनों मार करने हैं विट टेफिनेशन आपने याद रखने हैं तीनों मैयमेंट्स